हेलो गाइज I hope you are doing well और थेंक्यू बोलना चाहूंगी लास्ट मैंने आपको चिने एरपोर्ट का एक वीडियो शेयर किया आप लोगों बहुत अच्छा लगा तो अभी राइट नौ मैं लखनाव सिटी में हूँ लखनाव सिटी का एरपोर्ट चौदरी चरंशिंग एरपोर तो यहां इतनी जादा यह मेंटेनर्स नहीं थी अभी इसका पूरा लुक चेंज हो गया है वाकई में यह बहुत ही जादा ब्यूटिफुल हो गया है काफी फाउंटेंस यहां पर जो नहीं थे पहले वह एड़ किये गया है विश्व बहुत मस्ती कर रही है हम लोग यहां पर जस्ट आय हुए हैं तो विश्व की आप देख रहे हैं मस्ती चल रही है और बाहर से एयरपोर्ट काफी बदल गया है बहुत बहुत ज्यादा नीट एंड क्लीन और बहुत ज्यादा यहां पर आप देख सकते हैं कोवीट की वज़े से रश भी कम है तो यह पर आप दे इतने में बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है चुकि बहुत ही एवरेज एरपोर्ट लिखनों एरपोर्ट था बट अभी यह काफी ब्यूटिफुल एरपोर्ट हो गया है तो मुझे तो मैं काफी शौक हुई जब मैंने यहां पर जब इंट्री की तो यहां पर मैंने देखा कि बहुत ज़्यादा बदल गया है काफी हरियाली यहां पर यहां पर पार्क डेकोरेटेड है बाहर बहुत ज़्यादा अंदर घ्री अंदर भी है और यहां पर बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है तो टर्मिनल बहुत सारे नहीं है और मैंने आपको बाहर से सारा दिखा और अभी आप अंदर एयरपोर्ट के देख सकते हैं यह अदा का शूरूम है यह चिकन जो हमारे लखनों की शान लखनों की पहचान यह चिकन शॉप है अदा का और यहां आप देख सकते हैं कि बहुत ब्यूटिफुल यहां पर यह मुसलवार सूट और सारी है एक्चुली ब पहचान है और यह अंदर आप एरपोर्ट के अंदर आप देख सकते हैं काफी स्पेशियस अभी यह पहले बहुत कंजेस्टेट हुआ करता था बट अभी यह काफी स्पेशियस दिख रहा है विकॉज यहां करोना की वज़े से काफी ज़्यादा स्ट्रिक रूल्स हैं यहा तो गाइस मैंने भी वरोना टेस्क करवाया है और आपको आपको यह जानके वहरानी होगी कि विशू जो केवल तीन साल की है उसने भी करोना टेस्क करवाया है ट्रेवलिंग के लिए तो यह सारी बाते हैं तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि लखनाव एरपोर्ट काफी बदल गया है लाइक दो सालों में काफी चेंज आ गया है अई होप मेरा यह व्लॉग आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो लाइक सब्सक्राइबर शेयर कीजिएगा फिर मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में तिल देन बाई